Hello Guys, मैं हूं Pokesensei और आज के Video में बात करने वाला हूं Legendary Pokemon और mythical Pokemon के बीच में क्या difference है इस टॉपिक के बारे में। ये टॉपिक मुझे मेरे एक सब्सक्राइबर ने सजेस्ट किया था, तो thank you भाई ये कंटेंट सजेस्ट करने के लिए। और मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जिनको इन दोनों के बीच में difference नहीं पता होगा, क्योंकि अगर देखा जाए तो पोकेमॉन का एनिमे इस चीज को कभी एक्सप्लेन नहीं करता, ना ही पोकेमॉन का गेम करता है। अगर ये आपको जानना है तो आपको इसके लिए खुद से रिसर्च करनी पड़ेगी। सो इसी टॉपिक के बारे में आज के Video में हम बात करने वाले हैं, लेकिन इससे पहले कि मैं Video स्टार्ट करूं, अगर आप लोग ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दो, because मैं ऐसी अमेजिंग पोकेमॉन के कंटेंट्स लाता रहता हूं। तो बिना किसी और बातचीत के साथ चलिए इस Video की शुरुआत करते हैं। तो अगर आप लोग पोकेमॉन का एनिमे या पोकेमॉन का गेम बहुत टाइम से खेल रहे हो तो आप लोग के मन में ये सवाल आया होगा कि mythical Pokemon और Legendary Pokemon के बीच में क्या difference है। तो स्ट्रेंथ बेसिस पे तो इन दोनों में कोई भी difference नहीं है। मतलब हाँ, mythical Pokemon में arceus आता है जो कि सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पोकेमॉन है, लेकिन Legendary Pokemon में भी बहुत सारे स्ट्रॉन्ग पोकेमॉन आते हैं जो कि बहुत सारे mythical Pokemon से स्ट्रॉन्ग होंगे। तो इससे एक चीज तो मालूम पड़ती है कि इन दोनों के बीच में स्ट्रेंथ का तो कोई ये नहीं है difference. और अगर पोकेमॉन के एनिमे से देखा जाए तो पोकेमॉन के एनिमे में तो इन दोनों के बीच में कोई difference नहीं है, ऐसी कोई चीज बताई नहीं गई है जिससे हम बता सकें कि कौन सा Legendary Pokemon है और कौन सा mythical. लेकिन पोकेमॉन के गेम में ये दोनों को डिस्टिंग्विश किया जा सकता है। Legendary Pokemon ऐसे रेयर पोकेमॉन होते हैं जो कि आपको गेम में मिल सकते हैं, भले ही आपको एक ही बार मिलेंगे और इनको कैच करना बहुत डिफिकल्ट होगा, बट ये पोकेमॉन आपको नॉर्मली गेम में मिल जाएंगे। जबकि mythical Pokemon ऐसे पोकेमॉन है जिनको कैच करने के लिए आपको स्पेसिफिक इवेंट पर पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। जैसे जेन वन में आपको म्यू को कैच करने के लिए इवेंट में पार्टिसिपेट करना पड़ता था, सेम जेन टू के लिए सेलिबी के लिए कहा जा सकता है और जेन फोर के लिए arceus के लिए। तो यही difference है दोनों पोकेमॉन के बीच में, बाकी कोई दूसरे चीज में तो इन दोनों के बीच में difference नहीं है। यही एक ओनली difference है ये दोनों के बीच में। और ये difference भी आया इनके बीच में जेन फोर से। उससे पहले सभी को Legendary Pokemon में ही कंसिडर किया जाता था। मतलब म्यू को भी जब दिखाया था तो वो Legendary Pokemon ही था, भले उसे इवेंट में पकड़ा जाता था लेकिन तभी भी वो एक Legendary Pokemon था। जेन फोर में यानी कि सिनो रीजन के बाद इस चीज को बदला गया और जो भी इवेंट पे पोकेमॉन मिलते थे उनको mythical Pokemon के नाम से बुलाया गया। और इसलिए mythical Pokemon स्पेशल है पोकेमॉन के गेम्स में। पोकेमॉन के एनिमे में देखा जाए तो सारे लेजेंडरी उतने ही स्पेशल है जितने mythical Pokemon है। सो यही है लेजेंडरी और mythical Pokemon के बीच में difference. I hope कि आप लोग को समझ में आ गया होगा कि ये दोनों पोकेमॉन के बीच में क्या difference है। तो अगर आप लोग को ये Video पसंद आए तो इस Video को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं आता रहूंगा ऐसे पोकेमॉन के कंटेंट्स के साथ। तो तब तक के लिए गुड बाय।